Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में जानेंगे cits college transfer के बारे में। ठीक है, काफ़ी लोग को कॉलेज तो मिल गया था, cits की जो एन एस टी आई कॉलेज है वो कॉलेज तो अलॉट हो गया था, लेकिन वहाँ पे खाने की प्रॉब्लम होती थी, या तो वहाँ पे जो पढ़ाई होती है लैंग्वेज समझ में नहीं आ रहा था, या तो आपकी घर से कॉलेजें ज़्यादा दूर थी। ठीक है, ये सारी प्रॉब्लम की वजह से कुछ स्टूडेंट जो है कॉलेज को ट्रांसफ़र लेना चाह रहे थे। ठीक है, अब ट्रांसफ़र की डेट आ गई है, अब आप अपने कॉलेज को जहां आप चाहते हैं वहां ट्रांसफ़र ले सकते हैं। ठीक है, ट्रांसफ़र की डेट आ गई है। इस वीडियो में जानेंगे cits की फुल ट्रांसफ़र प्रोसेस के बारे में। ठीक है, कि कॉलेज को ट्रांसफ़र कैसे किया जाएगा। उसके बाद फिर जानेंगे स्पॉट एडमिशन के बारे में। इससे पहले ये कह दें कि cits की फुल कोर्स, जिन लोग का cits में एडमिशन हो गया है उसकी फुल कोर्स क्लासेस, अ, मेरे द्वारा चलाया गया है, वहां से आप ज्वाइन करके cits की फुल कोर्स की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। मेरा नंबर है nine zero six zero five eight two eight four two, नब्बे साठ अंठावन अट्ठाईस बयालीस, ये व्हाट्सअप नंबर है। इस पे आप कॉल भी six P M to seven P M में कर सकते हैं। अब आते हैं जो प्रोसेस है उसके बारे में। कॉलेज की जो ट्रांसफ़र है उसमें ट्रांसफ़र की जो प्रोसेस है उसमें इन्होंने कुछ गाइडलाइन जारी किए हैं। ठीक है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको कॉलेज ट्रांसफ़र होगा। कुछ पॉइंट हमने नोट किए हैं, लेकिन हम आपको इस पॉइंट से समझा देंगे कि आपको कॉलेज की जो ट्रांसफ़र की प्रोसेस है वो किस प्रकार है और कॉलेज ट्रांसफ़र कैसे होगा। ठीक है, सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे इन्होंने लिखा है final transfer and spot admission, this transfer round is only completed final admission. ठीक है, सबसे पहला पॉइंट इन्होंने ये क्लियर किए हैं कि ट्रांसफर, ट्रांसफर कॉलेज उस, वही कैंडिडेट करा सकते हैं जिन्होंने फाइनल एडमिशन ले लिया है। ठीक है, जैसे मान लीजिए किसी का कॉलेज मिला था लेकिन उन्होंने फाइनल एडमिशन नहीं लिया, यानी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन उन्होंने करवा तो लिया था लेकिन उन्होंने जो कॉलेज मिला था वहां जाकर के फाइनल एडमिशन नहीं लिया। ठीक है, उनके लिए ये नहीं है। ट्रांसफर प्रोसेस उनके लिए है जिन्होंने कॉलेज में फाइनल एडमिशन लिया और अभी कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हैं या तो फाइनल एडमिशन लेके घर आ रहे हैं। ठीक है, फाइनल एडमिशन जो लिया है उनके लिए प्रोसेस है। ये पहला पॉइंट क्लियर हुआ। This transfer round is only completed final admission. इन्होंने यहाँ पे क्लियर किया कंप्लीटेड फाइनल एडमिशन, जो फाइनल एडमिशन ले चुके हैं उनके लिए है। क्लियर है। आगे यहाँ पे लिखा है not got their first choice. दूसरा कंडीशन ये है कि ट्रांसफर आप तभी ले सकते हैं जब आपका पहला चॉइस नहीं मिला है।
जैसे अगर कोई पहला चॉइस कानपुर लेता है, क्लियर, और उसको कानपुर नहीं मिल करके कोई दूसरा कॉलेज मिल जाता है, तो वो क्या माना जाएगा? वो ये माना जाएगा कि उसका पहला चॉइस कॉलेज नहीं मिला, ठीक है, तो वो ट्रांसफ़र ले सकते हैं। और जिन्होंने पहला चॉइस ले लिया, गलती से लिया हो या जान से लिया हो, जो भी लिए हो, अगर आप पहला चॉइस ले लिए हैं तब आप कॉलेज को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। क्लियर है? दूसरा पॉइंट भी क्लियर हुआ कि ये कॉलेज ट्रांसफ़र वही उन्हीं के लिए। चलिए कोई बात नहीं, आगे की जो पॉइंट है वो देखते हैं, ठीक है। तो जो फाइनल एडमिशन लिए हैं वो कॉलेज को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जिनका पहला चॉइस कॉलेज नहीं मिला था वो भी कॉलेज को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बताया है already go to transfer will be not be consider, यानी जो ट्रांसफ़र एक बार ले चुके हैं, ठीक है, जो ट्रांसफर एक बार ले चुके हैं, already go to their transfer will not be consider, यानी जो एक बार ट्रांसफर ले चुके हैं उनके लिए ये नहीं है, ठीक है। इस पॉइंट को आपको समझना होगा कि अगर आप ट्रांसफ़र एक बार कॉलेज को ले चुके हैं और ट्रांसफ़र लेने के बाद आप चाहते हैं कि वहाँ भी अच्छी पढ़ाई नहीं हो रही है या वहाँ लैंग्वेज समझ में नहीं आ रहा है, तो फिर आप दोबारा ट्रांसफ़र लेना चाह रहे हैं, उनके लिए ये नहीं है। क्लियर है? जो एक बार ट्रांसफ़र ले चुके हैं वो ट्रांसफ़र अब नहीं ले सकते हैं। क्लियर? हाँ, जिन्होंने ट्रांसफ़र के लिए अप्लाई किया और उनको कॉलेज नहीं मिला, ट्रांसफ़र नहीं हुआ, वो फिर दोबारा ट्राई कर सकते हैं। चलिए इस पॉइंट क्लियर हुआ। उसके बाद once transfer process is completed no change, मतलब अगर आपकी ट्रांसफ़र कॉलेज को अगर आप ट्रांसफ़र ले लेते हैं और ट्रांसफ़र के बाद आप कॉलेज को चेंज कराना चाहते हैं तो भी चेंज नहीं होगा। जैसे मान लीजिए कि आप एनएसटीआई हावड़ा में अभी हैं, ठीक, आप एनएसटीआई हावड़ा में अभी हैं और आप ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं कानपुर, ठीक है, अभी आप एनएसटीआई हावड़ा में हैं, आप ट्रांसफ़र लेना चाहते हैं कानपुर, ठीक है, और कानपुर ट्रांसफ़र हो गया और फिर लगा कि ना हावड़े बढ़िया था कि, ठीक है, तब अगर आप सोचेंगे कि फिर हावड़ा ही हम चले जाएं या हावड़ा कॉलेज फिर ले लें तो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। इस पॉइंट को इन्होंने क्लियर कर चुका है कि क्लियर कर चुका है कि जो once transfer process is completed no change, जिसका ट्रांसफर एक बार हो जाएगा उसका फिर चेंज नहीं होगा। इसलिए आप जो है सोच समझ के ट्रांसफर कराइएगा, ठीक है। ये नहीं कि ट्रांसफर ले लिए बाद में क्या अच्छा गलती हो गया, गलती से ट्रांसफर हो गया, हाँ हम लेने के लिए सोचियो नहीं रहे थे, ठीक है। कभी कभी वो होता है कि साइबर कैफे वाले भी मिस्टेक कर देता है, ठीक है। कभी कभी वो होता है कि मोबाइल से जो है ना सीट देखता है कि कितना सीट कहाँ खाली है, कहाँ रैंक कितना है, और उसी में ट्रांसफ़र गलती से दूसरा कॉलेज हो जाता है। तो ये सब नहीं, आपको अच्छे से देखना होगा और जो इन्होंने टाइम दिए हैं इसके टाइमिंग के अकॉर्डिंग आप कॉलेज को चुनेंगे। ये पॉइंट हो गई।
सबसे लास्ट पॉइंट इन्होंने लिखा है transfer transfer will be open on. सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, ठीक है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि यहाँ पे इन्होंने लिखा है ट्रांसफर will be open, मतलब जो ट्रांसफर है, ट्रांसफर की लिंक कब ओपन होगी, ठीक है, पंद्रह दो दो हजार इक्कीस यानी पंद्रह फरवरी 2021 को लिंक जो है ओपन हो जाएंगे, आप कॉलेज को ट्रांसफर करेंगे, ठीक है। ट्रांसफर कैसे करना है, ट्रांसफर के लिए कॉलेज की जो लिंक है, ट्रांसफर की जो लिंक है वो 15 तारीख के ओपन हो जाएंगे और 10 एम यानी 10 बजे सुबह से शाम की पाँच फाइव थर्टी पी एम तक लिंक खुले रहेंगे। क्लियर है? यानी 10 बजे से 5 यानी साढ़े पाँच इसको बोला जाएगा, 5:30 तक लिंक ओपन रहेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, 15 तारीख को जिसको ट्रांसफर लेना है उसको, ठीक है, ऐसा नहीं कि नहीं ट्रांसफर लेना तो ये ट्राई करके देखते हैं, समझ में आ गया। जिसको ट्रांसफर नहीं लेना है उसको इस लिंक को टच भी नहीं करना है, समझ में आ गया। और टच करना है तो दूसरा का रजिस्ट्रेशन नंबर देना है जो ट्रांसफर लेना चाहता है, समझ में आ गया। अपना देख के चेक नहीं करना है कि देखते हैं ट्रांसफर होता है कि नहीं होता है, समझ में आ गया। जिसको ट्रांसफर लेना है वो 15 फरवरी 2021 को अवेलेबल लिंक अवेलेबल हो जाएंगे 10 एम में और 10 बजे से साढ़े पाँच बजे तक लिंक अवेलेबल रहेंगे और आप जो है ट्रांसफ़र इसको कर सकते हैं। सबसे बात यह है कि जो ट्रांसफ़र होगी, क्या सभी को ट्रांसफ़र हो जाएंगे? नहीं, सभी को ट्रांसफ़र नहीं होगा। और दूसरी बात है कि सभी जगह भी ट्रांसफ़र तो सभी को जो है ट्रांसफ़र नहीं होगा, ठीक है। ट्रांसफ़र जो होंगे, ट्रांसफ़र किस मेथड से होंगे, इस पॉइंट को थोड़ा सा हम क्लियर कर देते हैं, ठीक है। जो ट्रांसफ़र होगी, सबसे पहले बात की जाए सीट की कि किस कॉलेज में, जिस कॉलेज में आप ट्रांसफ़र लेना चाह रहे हैं उसमें सीट कितना है, डिपेंड ये करेगा, पहला पॉइंट पे डिपेंड ये कहेगा करेगा कि जहां ट्रांसफर लेना चाह रहे हैं वहां सीट कितना है, ठीक है। जिस कॉलेज में सीट अवेलेबल नहीं रहेगा वहां पे आप ट्रांसफर के लिए अप्लाई नहीं करिएगा। ऐसा नहीं कि सीट जीरो दिखा रहा है तो you apply कर दीजिएगा, समझ गए, कोई फायदा नहीं होगा। दूसरा पॉइंट ये है कि आपकी जो ट्रांसफर होगी वो ट्रांसफर ए आई सी सी जो आपकी जो C I T S entrance exam में जो आपकी मार्क्स आई थी, C I T S entrance exam में आपका जो नंबर आया था उसके अकॉर्डिंग ट्रांसफर होगा। ट्रांसफर किसके अकॉर्डिंग होगा? उसके अकॉर्डिंग आपका जो C I T S entrance exam में नंबर आया है उसके अकॉर्डिंग ही ट्रांसफर होंगे। क्लियर है? इस पॉइंट को क्लियर हो गया। यानी ट्रांसफर आप करेंगे। अच्छा, ये कैसे पता चलेगा कि कहाँ सीट कितने खाली है, ठीक है। वो 15 तारीख को वहाँ पे सीटें अवेलेबल कर दिए जाएंगे। लिंक जो निमी की वेबसाइट है उसकी वेबसाइट पे आ, लिंक आ जाएगी, जहाँ से आप कॉलेज में कितने सीटें खाली है वो आप देख सकेंगे, ठीक है, और आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे, ठीक है। आशा करते हैं कि समझ में आ गया होगा। अगर किसी को समझ में नहीं आता है तो हेल्पलाइन नंबर जो मेरा है, आप nine zero six zero five eight two eight four two पर six P M to seven P M call कर सकते हैं और अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। आशा करते हैं कि समझ में आ गया होगा। समझ में नहीं आया होगा तो आप कमेंट कर सकते हैं, वहां से आपको रिप्लाई देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए और वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.